इस दुनिया को अलविदा कहकर जा चुके है बीती दो दिसंबर के दिन हाट अटेक के चलते सिधार्त शुकला ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया सिधार्त शुकला 40 साल की उम्र में इस दुनिया को छोड़ कर जा चुके है सिधार्त इस दुनिया में अब नहीं है इस बात पर कोई भी यकीन नहीं कर पा रहा है पूरी फिल्म इंडर्स्ट्री और टीव इंडर्स्ट्री में शोक की लहर तोड़ पड़ी है सभी स्तितारे गहरे सदमे में डूबे हुए है अपने दिल के दर्द को छलकाते हुए देखे जा रहे हैं सोशल मीडिया के जरिये तो वहीं सिधार्त शुकला के अंतिम दर्शन के लिए उनके घर भी पहुँच रहे हैं और परिवार को सांतवना देते हुए नजर आ रहे हैं इसी दुख की घड़ी में भोजपुरी सुपरिस्टार और पॉलिटीशन मनुस दिवारी ने अपने दर्द को बया किया है जेहां दोस्तों मनुस दिवारी ने भी अपने दिल के दर्द को छलकाया है मनुस दिवारी सिधार्त शुकला को हमेशा ही याद रखेंगे और सिधार्त शुकला के यू चले जाने पर वहे भी काफी दुखी है आए जानते हैं क्या कहा है मनुस दिवारी ने देखिए रेपोर्ट सिधार्त सुकला के निधन का समाचार सुनकर मन बहुत व्यतित है बहुत दुखी है, बहुत शौकिंग है सिधार से इतनी जल्दी हमारे बीच नहीं रहेंगे यह सब हमने कभी सोचा ही नहीं वो जितने अच्छे आक्टर थे उतने ही वो आक्टर्स में साथियों में लोप्रिय भी बहुत थे सिधार से कई वार मुलाकात होई उनके बिनम्रता भी मुझे याद आ रही है मैं समझ सकता हूँ इस समय उनके चाहने वालों पे क्या गुजर रही होगी उनके परिवार में उनके माता पिता के क्या इस्तिय होगी उनके बहनों की दो बहने हैं उनकी क्या situation होगी हम आप तर्पना कर सकते ही अब हम तो यही प्रार्टना करेंगे कि हम सब इस दुख को बरदास्त कर सकें उनके परिवार के लोग इस दुख को बरदास्त कर सकें ऐसा इश्वर उनको शक्ती दे इसे धार्त में बहुत संभावना थी वो बहुत ही तेजी से लोगों के दिलों में अपना धर बना रहे थे मैं इश्वर से प्रार्टना करूंगा कि उनके सभी चाने वालों को ये दुख परदास दरने के शक्ती दे सिधार तुम याद रहोगे हमारी इस रिपोर्ट में आपने देखा कि किस तरह से मनोस दिवारी भी अपने दिल के दर्द को बया किये हैं और वहे भी काफी गहरे सदमे में डूबे हुए है फिलहाल देखा जाए तो सिधार तुम शुकला का पूरा परिवार गहरे सदमे में डूबा हुआ है सिधार तुम शुकला की अंतिम विदाई की तैयारियां शुरू हो चुकी है और अंतिम विदाई देने के लिए उनकी करीबी दोस्त टीवी इंडर्स्टी और फिल्म इंडर्स्टी के सितारे उनके घर भी पहुँच रहे है हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहे है नेक्स्ट टनाइन न्यूज